जय हिंद दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका अपने YouTube channel todayupdate में। तो आज हम बात करने वाले हैं एक अनदर जॉब अपडेट के बारे में। तो यहाँ हम बताने वाले हैं कि JSLPS के तरफ से एक फिर से न्यू एक अपडेट आ रही है जो कि जॉब से रिलेटेड है। इसमें हम आपको सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में बताएंगे कि कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं और कौन-कौन से पोस्ट पे यहाँ वैकेंसी निकाली गई है, कितना वेतन माह है। और ये बता दें आपको ये गवर्नमेंट, फुल्ली गवर्नमेंट जॉब होने वाली है आपके लिए, ठीक है। तो इसको आप अंत तक जरूर देखिएगा वीडियो को, और अगर चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर कर दें, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम आपको सारी इन्फॉर्मेशन बताते हैं कि कौन-कौन यहाँ अप्लाई कर सकते हैं और कौन-कौन सा डिस्ट्रिक्ट में निकाला गया है। तो यहाँ बता दें आपको कि ये झारखंड के आ, सारे डिस्ट्रिक्ट से निकाला गया है, ठीक है, जो कि ये जिला और प्रखंड लेवल का है, ठीक है। इसमें हम सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे बताएंगे। तो यहाँ बता दें कि ये जो देख सकते हैं आप, ये टोटल डिस्ट्रिक्ट से निकाला गया है। यहाँ पे टोटल 24 डिस्ट्रिक्ट का नाम दे दिया गया है, जो कि टोटल फोर 24 डिस्ट्रिक्ट से निकाला गया है जॉब, ठीक है। कौन सा कैटेगरी से कितनी सीटें निकाली गई है, सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दे दी गई है। चलिए नेक्स्ट बताते हैं। यहाँ पे देखिए महत्वपूर्ण सूचनाएं दी गई है। यहाँ पे हम आपको सारी इंपॉर्टेंट थिंग आपको यहाँ पे बता देंगे। जैसे कि यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट थिंग है कि अगर आप यहाँ पे देख सकते हैं अनिवार्य योग्यता जो कि अतिरिक्त जो कि यहाँ पे अभ्यर्थियों को पदानुसार आवश्यकता शैक्षणिक जो कि टेंथ एंड ट्वेल्थ जो है झारखंड राज्य से अवस्थित मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्था से उत्तीर्ण होना अनिवार्य योग्यता होगी। यानी कि टेंथ और जो ट्वेल्थ है यहाँ से आपकी यहाँ पे होनी चाहिए, ठीक है, झारखंड से आपकी होनी चाहिए, तो ही यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट चलिए बात करते हैं, यहाँ पे सारी चीज़ें हम आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन बताएंगे आपको जो ये आपकी JSLPS की तरफ से निकाली गई है। इसमें सारी इंफॉर्मेशन हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो यहाँ बात करते हैं आवेदन कैसे करेंगे। इसके लिए जो है इच्छुक अभ्यर्थी अपने आवेदन ऑनलाइन के माध्यम से, ये जो वेबसाइट है मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, यहाँ पे जा कर के आप आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं अन्य किसी भी यहाँ पे माध्यम से आवेदन यहाँ पे स्वीकार नहीं किए जाएंगे, ठीक है। ऑनलाइन आवेदन पोर्टल जो है इस विज्ञापन के प्रकाशित करने के मतलब तारीख से बहत्तर घंटा के अंदर यहाँ पे प्रकार के बाद यहाँ इस जो कि है स्वीकृत की जाएगी, ठीक है।
यहाँ पे स्वीकार की जाएगी। यहाँ पे देख सकते हैं इच्छुक उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं, यानी कि ऑनलाइन आवेदन होने वाली है। और जो विज्ञापन निकाला गया है उससे 72 आवर्स के बाद ही यहाँ पे आप, आप आवेदन कर सकते हैं। बात करें यहाँ आवेदन कब तक कर सकते हैं, तो यहाँ देख सकते हैं कि आवेदन करने की तिथि जो है वो थर्ड फरवरी तक है, ठीक है। यहाँ पे थर्ड फरवरी तक आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट बताते हैं, सारी इंपॉर्टेंट थिंग आपको यहाँ पे बता देंगे। और यहाँ पे बात करने वाले थे कि कौन-कौन सा सीट से निकाला गया है, कौन-कौन सीट के लिए। तो यहाँ पे बताएँ तो DMMU का एक पोस्ट है जो कि यहाँ देख सकते हैं जी जिला लेखा अधिकारी होने वाला है, ठीक है। और उसके बाद दूसरा जो है प्रखंड लेखा अधिकारी जो कि BMMU है, ठीक है। पोस्ट का नाम जैसे कि यहाँ पे देख पा रहे हैं। नेक्स्ट बात करते हैं जिला यहाँ पे अकाउंटेंट का है जो कि ये भी आपका DMMU का पोस्ट है, ठीक है। चलिए बात करते हैं यहाँ पे सारी चीजें आपको यहाँ पे बताएँगे आपको कि क्या मानदेय की प्रक्रिया होने वाली है, क्या मानदेय आपको यहाँ पे दिया जाएगा और कौन-कौन इसे यहाँ पे देख सकते हैं कि सबसे इम्पोर्टेंट थिंग दिया गया है कि आपकी यहाँ पे पैटर्न क्या होगी। तो यहाँ देख सकते हैं स्टेज लेवल फर्स्ट में आपको रिटन एग्जाम आपका 60% वेटेज के साथ होगा और दूसरा जो होगा इंटरव्यू टेक्निकल टेस्ट और विथ जो है वेटेज यहाँ पे आपको यहाँ पे 40% के साथ होनी चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे आ, सबसे इम्पोर्टेंट थिंग ये है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये है अनुसूचित एवं गैर अनुसूचित जिले की सूचनाएँ एवं जो कि है यहाँ पे नियुक्ति हेतु दिशा निर्देश, ठीक है, सबसे इम्पोर्टेंट। तो इसमें हम बता देते हैं कि यहाँ पे अनुसूचित जाति और गैर अनुसूचित जाति में क्या अंतर है और क्या इम्पोर्टेंस यहाँ पे बताई गई है। तो यहाँ देख सकते हैं विज्ञापन संविदा द्वारा हेतु झारखंड राज्य के कार्मिक प्रशासनिक सुधार विभाग द्वारा जारी जो कि है संकल्प के अंतर्गत जो कि अनुसूचित जाति और गैर अनुसूचित जाति के यहाँ पे नियम ही यहाँ निवासी ही यहाँ पे पात्रा माने जाएँगे, ठीक है। यहाँ पे बता दें कि अनुसूचित और गैर अनुसूचित जाति के जो निवासी होते हैं वो झारखंड के निवासी ही यहाँ पे यहाँ पे भर सकते हैं। और क्या क्या है यहाँ पे अनुसूचित जाति और गैर अनुसूचित जिला नियमावली है भी है यहाँ पे, ठीक है। यानी कि अगर बात करें अनुसूचित जाति का तो यहाँ पे देख सकते हैं टोटल तेरह डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है। तो तेरह डिस्ट्रिक्ट में कोई दूसरा डिस्ट्रिक्ट वाला यहाँ पे अप्लाई नहीं करना है, ये डिस्ट्रिक्ट पे आपको अप्लाई करना ही नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट बात आते हैं आपको यहाँ पे गैर अनुसूचित जाति का जो है यहाँ पे ग्यारह टोटल डिस्ट्रिक्ट है, इसमें आपको यहाँ पे अप्लाई करनी है, ठीक है। यहाँ पे अप्लाई करनी है और कोई एक डिस्ट्रिक्ट से ही आपको यहाँ पे अप्लाई करना है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पे सारी चीजें हम आपको यहाँ इंफॉर्मेशन बताएँगे आपको। यहाँ देख सकते हैं कि अनुसूचित जाति और गैर अनुसूचित जाति की सारी चीज़ें हम आपको बता दिए। और नेक्स्ट यहाँ पे सारी चीज़ें यहाँ पे हम आपको बताते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि दी हुई है कि यहाँ पे विज्ञापन के लिए यहाँ पे अनु कितनी आयु की दी जाएगी। तो यहाँ पे बात करें न्यूनतम की तो 18 वर्ष है और अधिकतम की बात करें तो यहाँ अनुसूचित जाति के लिए 35 से 45 है, पिछड़ा वर्ग अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए सैंतीस से सैंतालीस है और महिला के लिए यहाँ पे देख सकते हैं अनारक्षित और पिछड़ा एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए अड़तीस से अड़तालीस है, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए यहाँ चालीस से पचास है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पे शैक्षणिक योग्यता की बात कर लेते हैं। तो क्या शैक्षणिक योग्यता है उसके रिगार्डिंग हम इस वीडियो में यहाँ पे बताते हैं आपको। यहाँ देख सकते हैं कि जिला लेखा अधिकारी के लिए यहाँ पे शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो सरकारी मान्यता प्राप्त संस्थान जो कि है शैक्षणिक संस्थान से कॉमर्स विषय में दो वर्ष का यहाँ पे स्नातकोत्तर डिग्री या उससे अधिक डिग्री है तो भी यहाँ आप अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि पीजी की डिग्री आपकी यहाँ होनी चाहिए कॉमर्स से। और यहाँ पे बात करते हैं वेतन मान की, तो यहाँ पे योग्यता अनुसार से आपको यहाँ पे बीस हजार से लेके तीस हजार तक यहाँ पे वेतन दी जाएगी। ठीक है, बात करते हैं यहाँ पे एक्सपीरियंस की, तो यहाँ पे आपकी कार्य अनुभव जो है आपकी यहाँ पे टू वर्ष की होनी चाहिए। चलिए नेक्स्ट बताते हैं दूसरा पोस्ट के लिए जो थी, इसमें हम बात करते हैं प्रखंड लेखा अधिकारी के लिए। तो इसमें सेम थिंग है कि आपको यहाँ पे दो वर्ष का स्नातकोत्तर डिग्री होनी चाहिए और इसकी मानदेय भी सेम है और यहाँ पे देख सकते हैं कि ये एक्सपीरियंस भी आपको दो साल की मांगी जा रही है। नेक्स्ट बताते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं ये है जिला अकाउंटेंट की, तो यहाँ पे देख सकते हैं मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्था से कॉमर्स विषय में अगर आप ग्रेजुएट हैं या उससे भी ज़्यादा है तो भी यहाँ आप अप्लाई कर सकते हैं। वेतन माह की बात करें तो यहाँ पे पंद्रह हज़ार रुपया आपको माह दी जाएगी और दो साल की यहाँ पे एक्सपीरियंस आपकी होनी चाहिए। तो ये था कि हम आपको बता दिए जो निकाली गई थी आ, टोटल तीन पोस्ट पे यहाँ पे वैकेंसी JSLPS की तरफ से, तो हम आपको सारी इन्फॉर्मेशन बता दिए। आई होप जब ये फॉर्म फिलअप होगी तो सारी चीज़ें हम आपको वहाँ भी इसकी सारी इसके रिगार्डिंग सारी चीज़ें हम आपको इन्फॉर्म करते रहेंगे और इसके इसके रिगार्डिंग हम वीडियो बनाते रहेंगे। तो इस चैनल के माध्यम से अभी हमेशा आपको जॉब से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी, तो ज़रूर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।